दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले infinix की तरफ से आने वाला उनका न्यू स्मार्टफोन, जो कि एक एंट्री लेवल स्मार्टफोन होने वाला है और इसी मंथ में ये आपको लॉन्च होता दिख जाएगा। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले infinix की तरफ से आने वाला उनका new smartphone Infinix Hot 3i के बारे में। Infinix Hot 3i काफ़ी एंट्री लेवल स्मार्टफोन होने वाला है, काफ़ी अच्छे फीचर्स इसके अंदर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। अराउंड 8000 में ये स्मार्टफोन आपको देखने के लिए मिल जाएगा इंडियन मार्केट में और इसके अंदर काफ़ी अच्छे फीचर्स भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। अराउंड ये इसी मंथ में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। 27 मार्च को ये लॉन्च होने वाला है और इसके जो यहाँ पर इमेजेस निकल के आई, इसके फीचर्स निकल के आती है, इसके स्पेसिफिकेशन जो निकल के आए है वो काफ़ी ज़बरदस्त है। आज की इस वीडियो में उसी स्पेसिफिकेशन को मैं आपको बताने वाला हूँ और क्या क्या इसकी प्राइस पॉइंट होने वाली है, कब ये लॉन्च हो सकता है और यहाँ पर इंडियन मार्केट में ये आपको कब दिख सकता है। सो दोस्तों सारी कुछ जानकारी हमारे चैनल पर अपलोड होती रहती है, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। स्टार्ट कर लेते हैं हमारी ये बेहतरीन सी वीडियो।
It's not a game. It's a rage thing.
यहाँ पर हम Display की बात करें तो 6.6 इंच का H D plus I P S L C D panel इस स्मार्टफोन में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उसी के साथ इस स्मार्टफोन में आपको 90 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट भी देखने के लिए मिल जाएगा। काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है दोस्तों। कंटेंट वॉचिंग अगर आप ज़्यादा करते हो तो काफ़ी अच्छा ये स्मार्टफोन बड़े Display के साथ आपको देखने के लिए मिल जाता है। उसी के साथ यहाँ पर आपको 500 निट्स की ब्राइटनेस भी देखने के लिए मिल जाएंगी। ब्राइटनेस थोड़ी कम है पर यहाँ पर काफ़ी अच्छी यहाँ पर आपको Display पैनल देखने के लिए मिलनी चाहिए। सो दोस्तों यहाँ पर Display में जो ब्राइटनेस है वो थोड़ी यहाँ पर बढ़ाकर उन्होंने देनी चाहिए इंडियन मार्केट में, क्योंकि 500 निट्स काफ़ी कम हो जाती है। उसी के साथ यहाँ पर हम प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक की तरफ से आने वाला उनका एंट्री लेवल यहाँ पर प्रोसेसर आपको देखने के लिए मिल जाता है। मीडियाटेक हीलियो जी थर्टी सेवन यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है। Twelve N M fabrication process के ऊपर बेस है, मतलब एनर्जी एफिशिएंसी इस स्मार्टफोन में आपको देखने के लिए नहीं मिलने वाली, पर डे टू डे यूसेज में आप यहाँ पर गेमिंग नहीं कर सकते हो, पर कंटेंट वॉचिंग वगैरह यहाँ पर डे टू डे यूसेज में स्मूथली यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा और ये स्मार्टफोन चलने वाला है। उसी के साथ यहाँ पर आपको L P D D R four X RAM और ई एम एम सी यहाँ पर 5.1 का स्टोरेज यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उसी के साथ यहाँ पर हम कैमरास की बात करें तो यहाँ पर आपको डुअल कैमरा सेटअप यहाँ पर आपको रेयर साइड में देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर आपको 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर देखने के लिए मिल जाएगा और 2 मेगापिक्सल का सेकेंडरी सेंसर इस स्मार्टफोन में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। फ्रंट सेल्फी कैमरे की बात करें तो यहाँ पर आपको फ्रंट सेल्फी कैमरे में 8 मेगापिक्सल का यहाँ पर आपको मेन सेंसर देखने के लिए मिल जाएगा। कैमरा सेटअप काफ़ी अच्छा है, डिसेंट स्मार्टफोन में यहाँ पर आपको पिक्चर्स क्लिक करने के लिए मिल जाएगी और काफ़ी अच्छी यहाँ पर वीडियो क्वालिटी भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। उसी के साथ यहाँ पर हम बैटरी की बात करें तो सिक्स थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी इस स्मार्टफोन में आपको दी गई है। काफ़ी बड़ी बैटरी है दोस्तों, पर यहाँ पर आपको चार्जर भी उतना ही फास्ट दिया गया है।
यहाँ पर जनरली ऐसा होता है कि 18 वॉट का या फिर 10 वॉट का एंट्री लेवल स्मार्टफोन में चार्जर दिया गया है, पर यहाँ पर यहाँ पर आपको 33 वॉट का फास्ट चार्जर देखने के लिए मिल जाता है। मतलब बैटरी काफ़ी फास्ट चार्ज होने वाली है। उसी के साथ यहाँ पर इस स्मार्टफोन के अंदर एंड्रॉइड ट्वेल्व के ये ऊपर आने वाला है। यहाँ पर आपको 3.5 पॉइंट mm जैक देखने के लिए मिल जाएगा, यूएसबी टाइप सी पोर्ट होने वाला है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर होने वाला है और इस स्मार्टफोन में आपको फेस अनलॉक का भी सपोर्ट देखने के लिए मिल जाएगा। काफ़ी सारे जो भी चुटुर पुटुर सेंसर है वो सारे कुछ सेंसर इस स्मार्टफोन में आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। उसी के साथ यहाँ पर हम मेमोरी वेरिएंट की बात करें तो यहाँ पर आपको six G B RAM sixty four G B storage, six G B RAM one twenty eight G B storage और eight G B RAM one twenty eight G B storage ऐसे तीन वेरिएंट में ये स्मार्टफोन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उसी के साथ इसके प्राइस पॉइंट की बात करें तो एट थाउजेंड से लेकर यहाँ पर थर्टीन थाउजेंड या फिर फोर्टीन थाउजेंड तक यहाँ पर ये स्मार्टफोन के सारे वेरिएंट आपको देखने के लिए मिल जाएंगे इंडियन मार्केट में। इसकी लॉन्च डेट की बात करें तो 27 मार्च 2023 को ये यहाँ पर इंडिया में लॉन्च होने वाला है। इसके फर्स्ट सेल कब होने वाली वो यहाँ पर जानकारी अभी निकल के नहीं आई है। यहाँ पर ऐसे कुछ स्पेसिफिकेशन इसके निकल के आए है। जो भी इमेजेस है वो यहाँ पर आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई गई है और जो भी यहाँ पर इमेजेस है वो यहाँ पर जो उसका लुक निकल के आता है, बिल्ड क्वालिटी निकल के आती है वो काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पर एंट्री लेवल के स्मार्टफोन में काफ़ी अच्छी इस पर यहाँ पर निकल के आती है। सो दोस्तों इसी प्रकार का mobile related content daily upload होता रहता है हमारे चैनल पर, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।